अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम इंशाल्लाह स्टैंडर्ड फॉर्म्स देखेंगे Ellipse और Hyperbola की। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होनी आ, होने लगी है ये वीडियो। इसमें जो मैं डिस्कस करने लगा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अगर आपने टेबल समझ लिया, Ellipse Hyperbola के सवाल आपके लिए बहुत ईजी हो जाएंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ यही टेबल समझना है, लेकिन ये समझ लो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट वर्किंग ये है। उसके बाद हल्की फुल्की ट्रिक्स देख वेख के आप कंप्लीट Ellipse और Hyperbola पे कहते हैं ना कमांड हासिल कर लोगे, वो सीन है। जैसे Parabola पे मैंने आप लोगों को कमांड हासिल करवाई है, टेबल याद करवा के और हर चीज़, इसी तरह Ellipse और Hyperbola का भी यही है। क्योंकि ये कॉनिक सेक्शन बहुत मुश्किल लगता है स्टूडेंट्स को, इसलिए मैंने एक एक चीज़ आसान करके लैंग्वेज आसान लैंग्वेज में बता दी है। अब ये Ellipse और Hyperbola दो टेबल मैंने आपके बचा लिए हैं, जस्ट एक टेबल याद करना है। और मैंने काफ़ी अच्छे थीम को फॉलो किया है। वो कहते हैं ना थीम वेडिंग थीम वेडिंग होती है कि एक थीम आपने रखा हुआ था, मैंने भी थीम यहाँ पे रखा हुआ है। हेडिंग से लेके नीचे तक वही थीम फॉलो हो रहा है कि ग्रीन मतलब Ellipse की चीजें लिखी जाएंगी, Hyperbola रेड से लिखा जाएगा। ये उस वक्त होगा जब इनमें इख्तलाफ होगा। ये सारी चार वैल्यू पर ये आठ या नौ ये वाली हैं सारी, इनमें कोई इख्तलाफ नहीं है, ये सब कॉमन है। Ellipse Hyperbola सब में यही चीज़ होती है, सब में यही चीज़ होती है। तो मैंने ब्लैक से लिखा जब कोई इख्तलाफ नहीं है। इक्वेशन में इख्तलाफ है, इस वाली वैल्यू में इख्तलाफ है, और एंड पे Ellipse में तो एसिम्प्टोट होते ही नहीं है ना, तो Hyperbola की होते हैं, तो जस्ट मैंने रेड से लिखा हुआ है ताकि आप लोगों को टेबल एक ही गो में आप याद कर लो। एक ही टेबल याद करना है, दोनों आपके काम हल हो जाएंगे। और ये मैंने लिख दिया कि ये सारे पैरामीटर्स हैं जिनको आपने Ellipse और Hyperbola के बारे में देखना है। तो काफ़ी अच्छे थीम से मैंने पूरी मेहनत करके तकरीबन 40 मिनट लगा के ये पूरा टेबल बनाया है। अब इसको ज़रा गौर से समझ लेते हैं। डायग्राम मैं साथ साथ समझाता जाऊंगा। जो Ellipse और Hyperbola का पहला केस है, जिसमें Ellipse की अगर मैं बात करूं major axis along x axis था, और Hyperbola की बात करूं तो transverse axis along x axis था। तो दोनों के पहले पहले केस मैंने लास्ट क्लास में डिस्कस कर लिए थे। मतलब पहला टेबल जो है ये तो आपको आता है, बस हल्का फुल्का मैं रिवाइज करवा दूंगा। सबसे पहले आप देख लो इनकी इक्वेशंस। इक्वेशन का क्या सीन होता है। देखो पैरा Ellipse की जो स्टैंडर्ड फॉर्म है, जो लास्ट क्लास में भी हमने Ellipse बनाया था, जब Ellipse का एक्सिस अलोंग एक्स एक्सिस हो तो उसकी इक्वेशन होती है x square upon a square plus y square upon b square equal to one. याद रखना Ellipse के अंदर ए जो है वो ग्रेटर देन बी है, और ये क्रूशियल चीज है, इसी से आप इक्वेशन पहचानोगे। कैसे? अगर बड़ा वाला डिनोमिनेटर जो है, सबसे पहली बात, अगर आपके पास Ellipse की कोई इक्वेशन आ रही है, लेट कर लो Ellipse की मेरे पास इक्वेशन गिवन है x square upon two plus y square upon six equal to one. Consider कर लो मेरे पास एक इक्वेशन गिवन है। सबसे पहले पहचानो कि किस तरह की Ellipse की है। एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर दोनों टर्म मौजूद होंगी, दरमियान में पॉजिटिव मौजूद होगा, that's it. इसका मतलब Ellipse की है। बाकी भी इनमें डिफ्रेंसिएशन होती है, डिफरेंशिएशन का मतलब इसमें आप डिफरेंशिएट करते हो, वो टॉपिक मैं अलग से बताऊंगा कि किस तरीके से आप पहचानोगे कि कौन सी Ellipse की इक्वेशन है, कौन सी सर्किल की, कौन सी Parabola की, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी अगर आपके पास Ellipse की इक्वेशन गिवन है तो जो बड़ा डिनोमिनेटर है वो ए स्क्वायर होगा, क्योंकि देखो ए बड़ा होता है ना बी से, तो ए स्क्वायर भी बड़ा होगा बी से, बी स्क्वायर से, ठीक है। तो जो भी बड़ा डिनोमिनेटर है उसको आप ए स्क्वायर लोगे Ellipse के अंदर, इस चीज को याद कर लो। Ellipse के अंदर जो भी बड़ा डिनोमिनेटर है वो ए स्क्वायर हो जाएगा। अब अगर वो बड़ा डिनोमिनेटर वाई की टर्म के नीचे लिखा हुआ है तो अलोंग वाई एक्सिस का केस है। अगर वो बड़ा वाला डिनोमिनेटर जो है एक्स की टर्म के नीचे लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये अलोंग एक्स एक्सिस वाला केस है। बड़े वाले डिनोमिनेटर से मेरा मतलब ए स्क्वायर, ए स्क्वायर अगर एक्स की टर्म के नीचे है तो along x axis, a square अगर वाई की टर्म के नीचे है तो अलोंग वाई एक्सिस। तो सबसे पहली बात इस तरीके से आप पहचानोगे शुरू के दो केसेस में कि Ellipse का एक्सिस है कहां पे, ठीक है। अब बड़ा वाला डिनोमिनेटर मतलब ए स्क्वायर अगर एक्स की टर्म के नीचे होगा तो वो अलोंग एक्स एक्सिस, बड़ा वाला डिनोमिनेटर ए स्क्वायर अगर वाई की टर्म के नीचे होगा तो along y axis. Same same parallel के लिए भी यही होगा, बस दिखने में आपको ऊपर वो फर्क है थोड़ा, लेकिन पहचानोगे आप इसी तरीके से कि अगर बड़ा वाला डिनोमिनेटर ए स्क्वायर एक्स वाली टर्म के नीचे है तो सिंपल सी बात है पैरेलल टू एक्स एक्सिस हो जाएगा, और अगर आ, बड़ा वाला डिनोमिनेटर वाई की टर्म के नीचे है इसका मतलब पैरेलल टू वाई एक्सिस वाला केस हो जाएगा। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि आप पहचानोगे किस तरीके से कि कौन सी इक्वेशन Ellipse की है, आ, कौन सा वाला केस बन रहा है चार में से कि उसका एक्सिस कहाँ पे है, और दूसरी चीज ए स्क्वायर आप कैसे पहचानोगे, जो बड़ा डिनोमिनेटर है वो आपका ए स्क्वायर हो जाएगा। तो दो कॉन्सेप्ट मैंने पहले ही क्लियर कर दिए। उसके बाद आप इक्वेशन पे आ जाओ। जो मैंने केस डिस्कस किया था लास्ट क्लास में उसका सेंटर ओरिजिन के ऊपर था, एक वर्टेक्स था ए कॉमा जीरो, एक वर्टेक्स था माइनस ए कॉमा जीरो। तो कंबाइन अगर मैं लिखूंगा plus minus a comma zero. जब आप सॉल्व कर रहे होते हो ना, ए स्क्वायर की वैल्यू लेट कर लो 25 है, ए की वैल्यू क्या होगी प्लस माइनस फाइव, तो ए की वैल्यू आप पॉजिटिव ही रखते हो क्योंकि ए डिस्टेंस है, ए पॉजिटिव ही रहता है। तो जब a square equal to twenty five, a की वैल्यू निकालोगे तो वो फाइव ही होगी, ठीक है। बस एक वर्टेक्स में हो जाएगी फाइव कॉमा जीरो, मतलब ए कॉमा जीरो होता है ना, और दूसरा होता है माइनस ए कॉमा जीरो, मतलब माइनस फाइव कॉमा जीरो हो जाएगा वो, ठीक है। तो ए पॉजिटिव ही कंसीडर करोगे, बस जो एक वर्टेक्स होगा उसमें पॉजिटिव लगाओगे फाइव के साथ, एक वर्टेक्स में आप नेगेटिव लगा दोगे। ये बात मैं इसलिए क्लियर कर रहा हूँ क्योंकि अगर आप पुरानी वीडियोस देखो ना मेरे चैनल पे Hyperbola की, तो उस वक्त मैंने इस चीज़ को फॉलो नहीं किया हुआ था, तो ये काइंड ऑफ मिस्टेक समझता हूँ मैं इस चीज़ को। तो अभी मैं क्लियरफाई कर रहा हूँ कि ए स्क्वायर अगर 25 है तो ए की वैल्यू, क्योंकि जब हम इक्वेशन सॉल्व करेंगे ना तो आपके पास एक इक्वेशन गिवन है, उससे आप ए स्क्वायर निकालते हो, उससे आप ए निकालते हो, तो ए आपने पॉजिटिव ही रखना है, ठीक है। वर्टेक्स में आप अपनी तरफ से प्लस और माइनस लगा रहे होते हो।
ठीक है। सेम कॉन्सेप्ट अगर आपने देखा था जो फोकस थे, एक फोकस था सी कॉमा जीरो पे, एक था माइनस सी कॉमा जीरो पे, तो कंबाइन आप लिख दो plus minus c comma zero. इसी तरीके से अगर आप एंड पॉइंट निकालो उसके माइनर एक्सिस के, माइनर एक्सिस के एंड पॉइंट Ellipse के अंदर एक था जीरो कॉमा बी और एक था zero comma minus b, combine लिखो तो zero comma plus minus b हो जाएगा। ये सब वो बातें जो लास्ट क्लास में मैं डिस्कस कर चुका हूं, मैंने टेबल की फॉर्म में लिखा हुआ है। फिर length of major axis two a थी, मैंने बताया था, length of minor axis two b थी। Ellipse की इसेंट्रिसिटी क्या होती है, जीरो और वन के दरमियान होती है, और इसेंट्रिसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, C upon A, last class में डिस्कस किया था। ये चीज हमने डिस्कस नहीं की थी कि जो लेटस रेक्टम है उसकी लेंथ क्या होती है, two b square upon a होती है, Ellipse में भी Hyperbola में भी two b square upon a. I कहां से है, डेरिवेशन है, छोड़ दो उसको, करने की जरूरत नहीं है, बस two b square upon a जो है आ, ये होती है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। दोनों जो लेटस रेक्टम है वो इक्वल होंगे ना लेंथ में, दोनों की सेम ही लेंथ होगी। इक्वेशन ऑफ मेजर एक्सिस, अच्छा ये जो एक्सिस लिखा हुआ है ना, ये मेजर एक्सिस की बात की जा रही है, आप यहाँ पे लिख दो मेजर, ये जिस एक्सिस की बात की जा रही है ना वो मेजर एक्सिस की बात की जा रही है कि major axis along x axis है, major axis along y axis है, उस वाले एक्सिस की बात की जा रही है मेजर की, ठीक है। तो जब major axis along x axis है तो एक्स एक्सिस की इक्वेशन क्या होती है, वाई इक्वल टू जीरो, तो मेजर एक्सिस की इक्वेशन भी क्या हो जाएगी, वाई इक्वल टू जीरो। और जब मेजर एक्सिस एक्स एक्सिस के ऊपर है तो माइनर एक्सिस वाई एक्सिस के ऊपर होगा, और वाई एक्सिस की इक्वेशन होती है एक्स इक्वल टू जीरो, तो माइनर एक्सिस की equation x equal to zero. Directrices मैंने आपको बताए थे एक्स इक्वल टू एक था ए अपॉन ई और एक था माइनस ए अपॉन ई, वो लिख दिया। End point of latus rectum, ये मैं आप लोगों को भी बताऊंगा, ये या मैं अभी बता देता हूं। चेंजिंग इसमें ये है कि देखो इसेंट्रिसिटी Hyperbola की ग्रेटर देन वन होती है और इसकी जीरो और वन के दरमियान होती है। बाकी सब आपको वैल्यू नजर आ रही है, Ellipse Hyperbola सब सेम है इसमें यहां तक। उसके बाद एंड पे आपको पता है Ellipse में तो एसिम्प्टोट नहीं होता, Hyperbola में होता है। Hyperbola के लिए मैंने रेड पेन यूज किया हुआ है। और लास्ट क्लास में मैंने इक्वेशन भी बताई थी कि एक जो एसिम्प्टोट था वो y equal to b upon a x था और दूसरा एसिम्प्टोट जो था वो y equal to minus b upon a x था। तो कंबाइन करके मैंने इस फॉर्म में लिख दिया। अब मैं आपको समझा दूं कि एंड पॉइंट कैसे आए हैं। कुछ मैं मिटा देता हूं यहां से चीजें जिनका काम नहीं है। अच्छा जी, तो ये एक Ellipse बनाते हैं हम, ठीक है। ये फोकस है, यहाँ पे एक लेटस रेक्टम है, ठीक है। ये दो एंड पॉइंट निकालने हैं। सबसे पहली बात, इस एंड पॉइंट की एक्स वैल्यू क्या होगी भाई? देखो ये पॉइंट जो था ना ये सी था, फोकस जो है वो सेंटर से सी फासले पे था ना, ठीक है। अच्छा कोई चीज ना समझ आए तो पीडीएफ देख लेना, क्योंकि छोटा छोटा लिखा हुआ है, क्योंकि एक ही बोर्ड पे होगा तभी समझ आएगा, वरना समझ आना मुश्किल होता है। तो ये पूरा डिस्टेंस फोकस तक सी था, तो इस पॉइंट का भी ये पूरा डिस्टेंस सी हो जाएगा। इसका मतलब एक्स वैल्यू इसकी क्या होगी, सी।
अब ये जो पूरा लेटस रेक्टम है इसकी लेंथ हमने अभी पढ़ी थी, लेटस रेक्टम की लेंथ होती है two b square upon a, ठीक है। ये पूरे लेटस रेक्टम की है। अगर आप हाफ की निकालना चाह रहे हो तो इसको टू से डिवाइड करो, इसको टू से डिवाइड करोगे तो ये वाला टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब जस्ट इतनी वाई वैल्यू क्या है, बी स्क्वायर अपॉन ए के बराबर है। बस लेटस रेक्टम का हाफ करना है ना आपने, तो क्या हो जाएगा बी स्क्वायर अपॉन ए। और नीचे अगर आप देखो तो सी पॉजिटिव ही होगा, ठीक है, और ये हो जाएगा minus b square upon a, ठीक है। तो एक एंड पॉइंट आ गया c comma b square upon a, एक एंड पॉइंट आ गया c comma minus b square upon a. इसी तरह यहां पे भी एक लेटस रेक्टम बनाओ आप, ठीक है। अब वैल्यूज वही है, बस साइन चेंज कर देना। यहां पे देखो c negative हो जाएगा, ये पॉजिटिव है, तो इसके कोऑर्डिनेट होंगे minus c b square upon a, और इसमें दोनों नेगेटिव होंगे minus c minus b square upon a. तो टोटल चार एंड पॉइंट आ जाएंगे लेटस रेक्टम के, क्योंकि दो लेटस रेक्टम है, दो दो करके चार एंड पॉइंट हो जाएंगे। तो इन चारों को मैंने कंबाइन करके इस फॉर्म में लिख दिया है, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन क्या बनेंगे, एक दफा इसका पॉजिटिव कंसीडर करो, इसका पॉजिटिव, इसका पॉजिटिव, इसका नेगेटिव, दो कॉम्बिनेशन बन गया। इसका नेगेटिव, इसका पॉजिटिव, इसका नेगेटिव, इसका नेगेटिव, चार कॉम्बिनेशन बन जाएंगे। तो आपके पास चार एंड पॉइंट आ जाएंगे लेटरा रेक्टा के। और एसिम्प्टोट की इक्वेशन भी बता दी आपको, मेजर एक्सिस जो है वो अलॉन्ग एक्स एक्सिस है। तो शुरू के दोनों केसेस मैंने Ellipse, शुरू का जो पहला टेबल है, पहली पहला कॉलम जो है, ये Ellipse का भी समझा दिया, Hyperbola का भी समझा दिया। बस एक चीज रहेगी Hyperbola की इक्वेशन, उसको समझ लो। देखो जैसे Ellipse में मैंने बताया ना कि अगर आपके पास Ellipse की इक्वेशन गिवन है तो कैसे पहचानोगे। सबसे पहले आपने ये पहचानना है कि एक्सिस कहाँ पे है और दूसरी चीज ए स्क्वायर। तो मैं एक इक्वेशन देता हूं x square upon twenty five plus y square upon sixteen equal to one. दरमियान में प्लस आ रहा है, इसका मतलब Ellipse की इक्वेशन है, अगर नेगेटिव आता तो Hyperbola बन जाता। सबसे बड़ा डिनोमिनेटर जो है वो किसके नीचे है, एक्स के नीचे है, इसका मतलब एक्सिस जो है वो अलोंग एक्स एक्सिस है। बड़ा वाला डिनोमिनेटर देखना होता है Ellipse के अंदर आपने, और जो बड़ा वाला डिनोमिनेटर है वही ए स्क्वायर है। अगर ये ए स्क्वायर है तो ये क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर। और फर्दर फिर आप सी स्क्वायर निकालोगे, और जो भी एग्जाम्पल मैं आगे करवाऊंगा ना नेक्स्ट लेक्चर में, तो उसको हम देख लेंगे। पहचानने का तरीका मैंने बता दिया कि आप किस तरह पहचानोगे अलोंग एक्स एक्सिस है या अलोंग वाई एक्सिस है, ठीक है। अब Hyperbola का कैसे पहचानोगे, इसी को मैं Hyperbola बना देता हूं। Hyperbola में आप बड़ा छोटा नहीं देखोगे, क्योंकि मैंने बताया था Hyperbola में ए बड़ा भी हो सकता है बी से, ए छोटा भी हो सकता है बी से। तो आप जरूरी नहीं है कि जो बड़ा वाला डिनोमिनेटर है उसको आप ए स्क्वायर बोल दोगे, समझ रहे हो कि ए स्क्वायर ए और बी Hyperbola में बड़ा भी हो सकता है ए बी से और छोटा भी हो सकता है। तो उसका मतलब बड़ा वाला डिनोमिनेटर भी ए स्क्वायर हो सकता है, छोटा वाला डिनोमिनेटर भी ए स्क्वायर हो सकता है। तो Hyperbola में ये निशानी नहीं आप रख सकते कि जो बड़ा वाला है उसको आप ए स्क्वायर ले लो। Hyperbola में निशानी ये रखोगे कि जिस टर्म के साथ पॉजिटिव आ रहा है वो आपने देखना है, ठीक है। पॉजिटिव किसके साथ आ रहा है, यहाँ पे इसके साथ आ रहा है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे x वाली टर्म पॉजिटिव है तो अलोंग एक्स एक्सिस वाला केस है, देखो x वाली टर्म पॉजिटिव है अलोंग एक्स एक्सिस। अगर y वाली टर्म पॉजिटिव है, देखो यहाँ पे x negative है और y वाली टर्म के साथ पॉजिटिव आ रहा है, तो इसका मतलब अलोंग y axis है। तो सबसे पहले आप एक्सिस कैसे पहचानोगे, जो पॉजिटिव है वही एक्सिस है। अगर x वाली टर्म पॉजिटिव है अलोंग एक्स एक्सिस, y वाली टर्म पॉजिटिव है अलोंग वाई एक्सिस। पैरेलल में भी यही होगा ना कि यहाँ पे देखो x वाली term positive parallel to x axis, y वाली term positive parallel to y axis. एक तो चीज आपने इस तरह पहचान ली। अब ए स्क्वायर क्या होगा भाई, जो पॉजिटिव वाली टर्म है ना उसका डिनोमिनेटर ए स्क्वायर हो जाएगा। पॉजिटिव टर्म वाली कौन सी है यहाँ पे, x वाली टर्म है ना, इसका डिनोमिनेटर क्या है 25, इसका मतलब यहाँ पे ए स्क्वायर क्या हो जाएगा 25 हो जाएगा। तो उसमें आप बड़ा छोटा नहीं देखोगे। जैसे मैं एक और एग्जांपल देता हूँ, एक्स स्क्वायर अपॉन ये वाला करते हैं, y square upon nine minus x square upon sixteen equal to one. सबसे पहले पहचानो कि कहाँ पे एक्सिस है, x नेगेटिव है y पॉजिटिव है ना, तो अगर y पॉजिटिव है इसका मतलब अलोंग वाई एक्सिस वाला केस है, इस तरीके से पहचान लिया। दूसरी चीज, इसमें ए स्क्वायर क्या है, बड़ा छोटा नहीं देखना इसके अंदर। पॉजिटिव वाली टर्म कौन सी है, y वाली, ये पॉजिटिव है ना, ठीक है, इसका जो डिनोमिनेटर है 9, वो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा। तो जो पॉजिटिव टर्म है उसका डिनोमिनेटर ए स्क्वायर हो गया, तो इसका मतलब जो दूसरा है वो क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। दोनों में मैंने अलग अलग आप लोगों को बता दिया इक्वेशन किस तरीके से पहचाननी है। अगर पहली वाली आपको समझ आ गई है सही है, नहीं समझ आई दोबारा देखो, क्योंकि कोई इतनी मुश्किल चीज नहीं है, मैंने बहुत दफा छोटा छोटा करके आप लोगों को बताया है। समराइज कर देता हूं, दो दो चीजें आपने देखनी होती हैं। पहली चीज के ए स्क्वायर क्या है, दूसरी चीज के एक्सिस कहां पे है। तो Ellipse की अगर मैं बात करूं, जो बड़ा डिनोमिनेटर है अगर वो एक्स वाली टर्म के नीचे है तो अलोंग एक्स एक्सिस, अगर वो वाई वाली टर्म के नीचे है तो अलोंग वाई एक्सिस। दूसरी चीज, जो बड़ा वाला डिनोमिनेटर है उसको आप ए स्क्वायर ले लोगे, तो जो छोटा वाला होगा वो बन जाएगा बी स्क्वायर। Hyperbola पे आ जाओ, जो पॉजिटिव टर्म है अगर वो एक्स वाली टर्म पॉजिटिव है तो अलोंग एक्स एक्सिस, अगर वाई वाली टर्म पॉजिटिव है अलोंग वाई एक्सिस। भाई एक पॉजिटिव होगा एक नेगेटिव होगा Hyperbola के अंदर, ठीक है, ये तो लाजमी है। अच्छा जी, और ए स्क्वायर कैसे पहचानोगे, जो पॉजिटिव वाली टर्म है ना उसका डिनोमिनेटर जो है वो ए स्क्वायर हो जाएगा, अब चाहे वो बड़ा है छोटा वो मैटर नहीं करता, और दूसरा क्या हो जाएगा बी स्क्वायर। तो डिटेल में आप लोगों को जो पहला कॉलम है वो मैंने बता दिया, पंद्रह मिनट तो पहले ही हो गए। अब पहले कॉलम से तो हम जान छुटा लेते हैं, इक्वेशन, Ellipse, Hyperbola हर चीज मैंने बता दी। दूसरे पे आ जाओ, दूसरे में आपका Ellipse ऐसे बनेगा। मैं दूसरा वाला समझा रहा हूं, कोई इतना मुश्किल नहीं है Ellipse समझना, Hyperbola आप खुद देख लेना, बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है। हर चीज आपने उल्टी कर देनी है। Ellipse में मैंने बताया था बड़ा वाला एक्सिस मेजर एक्सिस होता है, तो अब ये पूरा क्या हो जाएगा मेजर एक्सिस, तो अब इसका एंड पॉइंट क्या होगा, जीरो कॉमा ए, क्योंकि अब ये वर्टेक्स जो है ना ये वाई एक्सिस के ऊपर आ गया ना, तो जीरो कॉमा ए हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, जीरो कॉमा माइनस ए। ये समझ लो एक्स एक्सिस पे जो मेजर एक्सिस था उसको आपने शिफ्ट कर दिया वाई एक्सिस पे, तो वर्टिसेस, फोसाई, सेंटर ये सब शिफ्ट हो गया वाई एक्सिस के ऊपर। अब ये फोकस क्या होगा, जीरो कॉमा सी, ये वाला फोकस क्या हो जाएगा, zero comma minus c, centre क्या है, जीरो कॉमा जीरो। जो पहले माइनर एक्सिस वाई एक्सिस पे था उसको आपने एक्स एक्सिस पे शिफ्ट कर दिया, तो अब एंड पॉइंट जो है माइनर एक्सिस के, एक हो जाएगा बी कॉमा जीरो और दूसरा हो जाएगा माइनस बी कॉमा जीरो। तो कितनी चीजें तो यहीं से मैंने आपको शुरू की चार चीजें जो हैं वो तो डायरेक्ट समझा दी है मैंने, ठीक है। जीरो कॉमा प्लस माइनस है क्योंकि ए नेगेटिव है, यहाँ पे ए के साथ पॉजिटिव, यहाँ पे ए के साथ नेगेटिव। इसी तरह फोसाई भी हो जाएंगे, end point of minor axis. देखो इनको याद करने का बड़ा ईजी तरीका है, मैंने बताया मेजर एक्सिस पे वर्टेक्स होंगे, फोसाई होंगे, ठीक है। तो अगर major axis along Y axis है तो दोनों की एक्स वैल्यू देखो जीरो है, ठीक है। और अगर वर्टेक्स और फोसाई वाई एक्सिस पे हैं तो जो को वर्टिसेस हैं या आप उनको जो end point of minor axis बोलते हो वो किस पे होंगे, एक्स एक्सिस पे। और अगर वो एक्स एक्सिस पे हैं तो उस पे वाई वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो उल्टा होता है, अगर इन दोनों की एक्स वैल्यू जीरो है तो इसकी वाई वैल्यू जीरो होगी। और पहले केस में देखा था दोनों की वाई वैल्यू जीरो थी तो को वर्टेक्स की एक्स वैल्यू जीरो थी, क्योंकि एक दूसरे के रिवर्स होते हैं ना, ये एक एक्स एक्सिस पे दूसरा वाई एक्सिस पे। Length of major axis two a रहेगी, लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस भी टू बी होगी, क्योंकि आपने ए को फिक्स नहीं किया, ये नहीं कि आपने बोला कि हमेशा ये ए होगा, आपने ए को चेंज कर दिया, अब आपका ये ए हो गया, तो length of minor major axis भी अब टू ए होगी, मतलब कोई चेंजिंग तो नहीं की ना आपने, सेम वही रखा है पूरा, ठीक है। लेटस रेक्टम की लेंथ भी वही। अब इक्वेशन चेंज हो गई है, अब जो आपका मेजर एक्सिस है वो वाई एक्सिस के अलोंग है ना, तो अब मेजर एक्सिस की इक्वेशन एक्स इक्वल टू जीरो और माइनर एक्सिस एक्स एक्सिस के अलोंग है, तो अब माइनर एक्सिस की इक्वेशन वाई इक्वल टू जीरो हो जाएगी। अब जो आपके पास डायरेक्ट्रिसेस बनेंगे वो यहाँ पे बनेंगे, तो तभी उनकी इक्वेशन में वाई आ रहा है, डिस्टेंस तो अभी भी सेम ही रहेगा ए अपॉन ई, एक पॉजिटिव ए अपॉन ई, एक नेगेटिव ए अपॉन ई। अगर बात की जाए end point of latus rectum, तो अब उनको चेंज कर दो, जैसे एक लेटस रेक्टम यहाँ पे बनेगा, एक लेटस रेक्टम यहाँ पे बनेगा, एक एंड पॉइंट ये है, एक एंड पॉइंट ये है। तो देखो इसमें अब यहाँ पे सी क्या है, ये पूरी चीज जो थी ये सी के बराबर थी ना, ये फोकस था तो ये पूरा डिस्टेंस सी के बराबर है। तो इस पॉइंट की जो हाइट है, वाई वैल्यू जो है इस वाले पॉइंट की, ये किसके बराबर है, सी के बराबर है। ये जो एंड पॉइंट है लेटस रेक्टम का, इसकी पूरी हाइट क्या है, सी के, मतलब ये जो अगर सी के बराबर है तो इसकी हाइट भी क्या होगी, सी के बराबर, ठीक है। और दूसरी चीज, ये पूरे लेटस रेक्टम की लेंथ है two b square upon a, half कर दो तो इतने की आ जाएगी, ठीक है, इतने की क्या हो जाएगी, बी स्क्वायर अपॉन ए। इसी तरह इतने की क्या है, बी स्क्वायर अपॉन ए। तो इस वाले पॉइंट की वाई वैल्यू है सी और एक्स वैल्यू क्या है, b square upon a. First quadrant के अंदर दोनों पॉजिटिव हो गए।
इधर आ जाओ, सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर है तो अब सी पहली वाली कोऑर्डिनेट नेगेटिव हो जाएगा। अब बी स्क्वायर अपॉन ए तो है डिस्टेंस, लेकिन वाई एक्सिस के लेफ्ट पे है, तो ये हो जाएगा minus b square upon a, और हाइट तो अभी भी इस पॉइंट की क्या है, सी के बराबर ही है, तो हाइट पॉजिटिव होगी। यहाँ पे दोनों नेगेटिव हो जाएंगे इस एंड पॉइंट पे, यहाँ पे दोनों, यहाँ पे एक्स पॉजिटिव होगा एक्स वैल्यू, और वाई वाली वैल्यू जो है वो नेगेटिव हो जाएगी। तो इन शॉर्ट आपके पास इस टाइप के चार जो है वो एंड पॉइंट आ जाएंगे। बहुत ईजी है याद करना। पहले वाले केस में ये सी वाली टर्म पहले थी और इस वाले में प्लस माइनस वाली टर्म जो है वो बाद में। एक्सिस जो है वो अलोंग वाई एक्सिस हो जाएगा। और एसिम्प्टोट की इक्वेशन मैंने बताया था आप लोगों को लास्ट क्लास में भी कि जब along major major axis along x axis है तो बी अपॉन ए आता है, ठीक है, और जब major axis along y axis हो जाएगा तो ए अपॉन बी आ जाएगा। इधर था बी अपॉन ए, यहां है ए अपॉन बी, ठीक है। तो ये दूसरा केस भी मैंने आपको समझा दिया। अब Hyperbola देख लो, ठीक है। अच्छा, Hyperbola में भी आपको पता है सेम सारे यही कोऑर्डिनेट है, ठीक है, तो आपने कोई चेंजिंग नहीं की। जो आपने आ, देखो हर चीज सेम है ना, जो आपने Ellipse का टेबल याद कर लिया तो Hyperbola के लिए भी है। Hyperbola के लिए समझो या ना समझो, एग्जाम में अगर Hyperbola का भी सवाल आ रहा है, आपने Hyperbola की इक्वेशन को सॉल्व कर लिया, अब लेट कर लो आपको Hyperbola का वर्टेक्स निकालना है, फोकस निकालना है, सेंटर निकालना है, तो भाई जो Ellipse का निकालोगे वही Hyperbola का भी होगा। तो जो वैल्यूज आई होंगी यही Ellipse की जो आपने याद की हुई है, इन्हीं को कंसीडर करके सॉल्व कर लेना, Hyperbola की आ जाएंगी, ठीक है, क्योंकि वैल्यू सबकी सेम है ना, सेम जनरल फॉर्म है, तो आ, कुछ नया याद करने की आपको जरूरत नहीं है। बस नया क्या है कि एसेंट्रिसिटी ग्रेटर देन वन होती है Hyperbola की, और इसकी जीरो और वन के दरमियान होती है। बाकी यही टेबल Ellipse का आप Hyperbola के ऊपर चलाओगे। Hyperbola के end point of minor axis आ जाए। आ, अच्छा, Hyperbola में एक चीज मैं कर लेता, यहाँ पे मिस हो गई है, यहाँ पे जब मैं दोनों के एक साथ केसेस लिख रहा था तो ग्रीन से मुझे लिखना चाहिए था Ellipse का, ठीक है, और रेड से लिखना चाहिए था ट्रांसवर्स एक्सिस, क्योंकि Hyperbola का जो मेजर एक्सिस Ellipse में जो होता है उसको आप ट्रांसवर्स एक्सिस बोलते हो Hyperbola में, और जिसका माइनर एक्सिस होता है Ellipse Hyperbola में वो कॉन्जुगेट एक्सिस होता है, ठीक है। चलो मैंने लिखा नहीं है लेकिन कॉन्सेप्ट वही है कि जैसे यहाँ पे था ना end point of latus rectum, तो Hyperbola के भी end point of latus recta यही होंगे। अलोंग वाई एक्सिस केस में जो Ellipse के हैं वही Hyperbola के हैं। तो बस असल चीज क्या है कि ए बी सी की वैल्यू पता होनी चाहिए। जैसे ही आपको पता चल गई जो Ellipse का टेबल है Hyperbola के लिए भी वही आप इस्तेमाल कर लो, ठीक है। बस इक्वेशन का फर्क है, बाकी तो कुछ नहीं है ना, बाकी तो पूरा टेबल वही है। अच्छा, जैसे यहाँ पे था लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस, तो अगर आपके पास आ जाए लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस तो Hyperbola में टू ए के बराबर ही होगी। यहाँ पे length of minor axis two b के बराबर थी Ellipse के अंदर, बस Hyperbola में नाम चेंज है, length of conjugate axis, value तो वही है टू बी के बराबर। लेटस रेक्टम Ellipse Hyperbola सबका सेम है, तो हर चीज सारी सेम है, कोई नया टेबल आपको याद करने की जरूरत नहीं है। बस ये जो ए बी सी वैल्यू निकालने का तरीका अलग होगा, जैसे Ellipse में तरीका अलग होता है, Hyperbola में तरीका अलग होता है, बट वंस ए बी सी की वैल्यू आ जाए तो तब तो मेथड सेम ही है, सेम सारे इनकी जनरल फॉर्म है।
मैं एक पैरेलल का केस समझा देता हूँ, दूसरा आप लोग खुद समझ जाना। Ellipse का समझा रहा हूँ यार, Hyperbola का आप लोग देख लेना, आ, इतना मुश्किल नहीं है। एक चीज़ मैं बता दूं, Hyperbola में ये वाला केस हमने नहीं करना, ये तो टेबल को खूबसूरती खूबसूरती देने के लिए मैंने डिस्कस कर लिया है, क्योंकि ये आप लोगों के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा समझना भी और याद करना भी। तो जो बेसिक केस है ना एसिम्पटोट के शुरू के दो, ये याद रखो। पैरेलल वाले केस में एसिम्पटोट ना याद रखो। अच्छा, मैं काम करता हूँ, Ellipse में आपको बता देता हूँ, आप लोग खुद देख लेना, मैं Hyperbola समझा देता हूँ पैरेलल वाला केस में। अगर पैरेलल टू एक्स एक्सिस है मेजर एक्सिस Ellipse का, तो इस तरह बनेगा, ठीक है। तो बड़ा वाला एक्सिस जो है ये मेजर एक्सिस है, और अब ये पैरेलल टू एक्स एक्सिस है। पहले सेंटर जो था वो ओरिजिन के ऊपर होता था ना, अब सेंटर जो है वो शिफ्ट हो गया, ये ओरिजिन है, अब सेंटर आपका शिफ्ट हो गया। तो अब जो मेजर एक्सिस है वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, थर्ड वाला केस बन रहा है पूरा ये, ठीक है। और जो माइनर एक्सिस है वो पैरेलल टू वाई एक्सिस हो जाएगा, ठीक है। कोऑर्डिनेट्स निकालना देख लेना यार, इतना मुश्किल नहीं है। जैसे इसका सेंटर जो है वो एच कॉमा के के ऊपर है, मैं वर्टिसेस निकाल के दिखा देता हूँ आप लोगों को, बाकी आप लोग खुद कोशिश करना। Parabola में भी इस टाइप के कॉन्सेप्ट थे तो खुद करना, अगर मसला हो तो मुझसे पूछ लेना। और अगर ज़्यादा मसला हो रहा है बिल्कुल समझ आए तो उसको याद भी कर लो, इनको याद करना कोई ऐसा मुश्किल काम नहीं है। अगर आप थोड़ा सोचो आप रट्टे भी मार सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूंगा जब कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को दे रहा हूँ। तो लेट कर लो इस वर्टेक्स से कोऑर्डिनेट निकालने हैं, तो इस वर्टेक्स की वाई वैल्यू तो सेम होगी। देखो जो इसकी वाई वैल्यू है सेम इसकी भी वही वाई वैल्यू है, तो इसकी के थी इसकी भी के हो जाएगी। एक्स वैल्यू क्या होगी, देखो वाई एक्सिस से लेके यहां तक का डिस्टेंस पूरा जो है ये एच के बराबर है, ठीक है। और Ellipse में ये पूरा डिस्टेंस क्या होता है, ए के बराबर होता है ना, सेंटर से लेके वर्टेक्स तक का डिस्टेंस ए होता है। तो इतना एच था इतना ए है, तो ये हो जाएगा एच प्लस ए, ठीक है। तो एक हो जाएगा एच प्लस ए, और इस वाले का एक्स वैल्यू ये होगी ना पूरी, तो ये एक्स वैल्यू कैसे निकालोगे, इस पूरे एच में से ये ए माइनस कर देना, इस पूरे एच में से ये जो दरमियान का ए है इसको माइनस कर देना, तो पीछे ये आ जाएगा ना, तो ये हो जाएगा h minus a comma k. Height तो इसकी भी सेम है, तो एक में प्लस आएगा एक में माइनस आएगा, तो ये लिखा हुआ है h plus minus a comma k. इसी तरीके से आपने फोकस निकालने हैं, एक हो जाएगा h plus c comma k जो यहां पे बनेगा ना, h plus c comma k, एक हो जाएगा h minus c comma k, ठीक है। और जो माइनर एक्सिस है अब वो वाई एक्सिस के ऊपर है ना, तो अब इसकी एक्स वैल्यू क्या थी, इसकी एक्स वैल्यू एच थी, इसकी एक्स वैल्यू भी क्या होगी, एच होगी। इस वाले एंड पॉइंट की भी एक्स वैल्यू क्या होगी, एच होगी। फर्क क्या होगा इसमें वाई वैल्यू का, तो आप लिख दो के प्लस बी और ये हो जाएगा के माइनस बी। बड़ा इजी तरीका बताता हूं। जो शुरू के दो केसेस थे ना, जैसे इसमें था जीरो कॉमा प्लस माइनस ए, चुप करके आप क्या करो एक्स वैल्यू में एच ऐड कर दो, आ, नहीं मैं इधर वाला बताता हूं क्योंकि इसका और इसका सिमिलर है, इसका और उसका सिमिलर है। तो इसमें था plus minus a comma zero vertices, तो आपने क्या किया, parallel to x parallel to x parallel to x axis वाले केस में आपने एक्स वैल्यू में एच ऐड कर दिया, वाई वैल्यू में के ऐड कर दिया, बस ये काम किया और कुछ भी नहीं किया, ठीक है। और देखो इसका माइनर एक्सिस था zero comma plus minus b, along x axis वाले केस में, पैरेलल टू एक्स एक्सिस वाले केस में क्या हुआ, जीरो के अंदर एच ऐड किया तो एच हो गया, प्लस माइनस बी के अंदर के ऐड किया तो के प्लस माइनस बी हो गया। तो इतनी आसानी मैंने कर दी, जो वैल्यूज आपने शुरू में याद की थी एक्स एक्सिस वाले में, तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस वाले में आप एच और के ऐड कर दो। तो ये टेक्निक इन पे सब पे वैलिड है, ठीक है। इनको तो याद करने की जरूरत ही नहीं है, ये तो सब में सेम होंगी। अभी भी length of major axis two a है, length of minor axis two b है, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम अभी भी two b square upon a है, तो तो सब चीजें सेम है। अब क्या हो जाएगा, अब major axis along x axis है ना, ठीक है, तो उसकी इक्वेशन में क्या आएगा, वाई आएगा, ठीक है। और याद रखना एक्स के साथ हमेशा एच आता है, वाई के साथ हमेशा के आता है। ये आपको इक्वेशन देख के पता चल रहा है, एक्स के साथ एच, वाई के साथ के। तो आपको दिखने में लग रहा है थर्ड वाले केस में जब major axis parallel to x axis है तो मेजर एक्सिस की इक्वेशन में क्या आएगा, वाई आएगा, ठीक है, और वाई के साथ हमेशा क्या आता है, k, y equal to k, ठीक है। और माइनर एक्सिस जो है ये पैरेलल टू वाई एक्सिस है, इसकी इक्वेशन में एक्स आएगा और एक्स के साथ हमेशा क्या आता है, एच आता है, तो इसकी इक्वेशन हो जाएगी एक्स इक्वल टू एच। और इस वाले केस में y इक्वल टू के है, इस वाले केस में x इक्वल टू एच हो जाएगा। क्यों? क्योंकि फोर्थ वाले केस में पैरा Ellipse जो है वो इस तरह बनेगा, अब उसका major axis parallel to y axis हो जाएगा। तो अब जो इसकी ये इक्वेशन थी अभी यहां पे चले जाएगी, जो इसकी इक्वेशन थी वो यहां पे चली जाएगी। तो अगर थोड़ा सोचोगे, याद कर लोगे, कोई मुश्किल चीज नहीं है इसके अंदर। वही मैंने बात आपको बोली थी कि जैसे आपने पहले वाले केस में डायरेक्ट्रिसेस की इक्वेशन क्या थी, इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिसेस थी x equal to plus minus a. तो थर्ड वाले केस जिसमें पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, आप h ऐड कर दो, plus minus a upon e में मैंने h ऐड कर दिया, ठीक है, क्योंकि x आ रहा है ना, x जब भी आएगा तो मैंने बताया उसके साथ h आप लिखोगे, ठीक है। और फोर्थ वाले केस में जैसे इसमें इक्वेशन थी ना y equal to plus minus a upon e, तो आप उसमें k ऐड कर दो, ये हो जाएगा k plus minus a upon e. End point of minor axis बड़े इजी हैं। इस वाले केस में क्या थे, plus minus c plus minus b square upon a, भाई इसमें h ऐड करो, इसमें k ऐड कर दो, ये हो गया। और इस वाले केस में मैंने यहाँ पे लिखे थे plus minus b square upon a था ना, तो उसमें h ऐड करो, h plus minus b square upon a, और फिर प्लस माइनस सी था, इसमें k ऐड कर दो, k प्लस माइनस सी हो जाएगा। तो इस तरीके से आसानी से याद कर सकते हो। Axis parallel to x axis, इसमें parallel to y axis, asymptote की इक्वेशन याद करने की जरूरत नहीं है, समझने की भी जरूरत नहीं है, वैसे खूबसूरती के लिए लिखा गया है यहाँ पे। अच्छा जी, ना हमारे कोर्स का हिस्सा है, इसको याद करने की जरूरत नहीं है।
हिस्सा हो भी जाए तो फिर भी याद नहीं करो, क्योंकि ये आ, सवाल आता ही नहीं है इसका, क्योंकि यार इनके भी सवाल इतने कम है जो मुश्किल है ना। असल जो है ना टॉप पे जो मैंने लिखे हुए हैं, टॉप पे लिखने का मकसद ये होता है इस पर फोकस ज़्यादा हो। ये जो शुरू की चीज़ें हैं सारी यहाँ तक डायटिस तक कर लो, ये बहुत आती हैं। डायटिस निकालो, वर्टिसेस निकालो, end point of minor axis निकालो, लेटस रेक्टम की लेंथ निकालो, ये काफ़ी मशहूर है। तो इन पे फोकस रखना, इनको तो फोकस ना करो, कोई मसला नहीं है। अच्छा, अब मैं आखिरी वाले केस का ना आ, अच्छा एक चीज़ जहन में रखो, इक्वेशन कैसे पहचानोगे आखिरी दो कॉलम में। देखो इक्वेशन पहचानने का तरीका तो वही है, बस इन दो और इन दो में डिफ्रेंशिएट करने का तरीका क्या होगा। जैसे Ellipse का अलोंग एक्स एक्सिस वाला केस इस टाइप का होगा कि ए स्क्वायर जो है, जो बड़ा वाला डिनोमिनेटर वो एक्स के नीचे है ना, तो अलोंग एक्स एक्सिस होगा और ए स्क्वायर यहाँ पे 25 और बी स्क्वायर 9 हो जाएगा। और यही Ellipse का केस पैरेलल में कैसा नजर आएगा, पैरेलल में इस तरह नजर आएगा, लाइक x माइनस टू का whole square upon sixteen plus y plus three का whole square upon nine equal to one. क्योंकि अब वो स्क्वायर के आगे ना फॉर्मूला, लेकिन मैटर नहीं करता, टर्म तो x आ रही है ना। आपने देखना है कि बड़ा डिनोमिनेटर कहाँ पे है, ये बड़ा डिनोमिनेटर x वाली टर्म के नीचे है, इसका मतलब पैरेलल टू एक्स एक्सिस वाला केस बन जाएगा। और कंसीडर कर लो मैं इसको इस तरह कर दूं, अब न्यूमरेटर देख के आप बता सकते हो कि शुरू के केसेस नहीं है, शुरू के दो कॉलम तो हो नहीं सकते, आखिरी के दो कॉलम है। और बड़ा वाला डिनोमिनेटर देखो y की टर्म के नीचे है, इसका मतलब अभी चौथा केस है कि जब a स्क्वायर जो है वो y के टर्म के नीचे आएगा। तो Ellipse को तो आप इस तरह पहचान लोगे। सेम कॉन्सेप्ट Hyperbola के अंदर भी है, बस माइनस का फर्क होता है, ठीक है। न्यूमरेटर देख के आप फौरन बता सकते हो कि शुरू के दो केस वाले Hyperbola तो नहीं है, आखिर के दो के हैं पैरेलल वाले, ठीक है। और आप क्या देखोगे, वही कॉन्सेप्ट, पॉजिटिव वाली टर्म कौन सी है, यहाँ पे पॉजिटिव एक्स वाली टर्म है तो इसका डिनोमिनेटर ए स्क्वायर है। और लेट कर लो मैं इसको इस तरह कर दूं, इसको नेगेटिव कर दूं, इसको पॉजिटिव कर दूं, ठीक है। तो अब पॉजिटिव वाली टर्म कौन सी है, वाई वाली, तो अब इसका डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर, ठीक है। और अगर एक चीज ए स्क्वायर हो तो दूसरी चीज क्या हो जाती है, बी स्क्वायर। तो इक्वेशन तो पैरेलल वाले केस में पहचानना इतना मुश्किल नहीं है जब आपने शुरू के दो केसेस डिस्कस कर लिए हैं। अब मैं एक चीज डिस्कस कर लेता हूँ यहाँ पे, Hyperbola का एक बस केस बता देता हूँ आप लोगों को थोड़ा बहुत। आखिरी वाला कॉलम हम डिस्कस कर लेते हैं। आखिरी वाले कॉलम में इस टाइप का पैरा Hyperbola बनेगा कुछ, कि एक इस टाइप का बन रहा होगा, एक इस टाइप का बन रहा होगा, ठीक है। दरमियान वाले केस में इस टाइप का होगा, मतलब थर्ड वाले में कि सेंटर जो है वो ओरिजिन पे नहीं है, यहाँ पे कहीं सेंटर होगा, ठीक है। तो एक Hyperbola इस तरह बन रहा होगा, एक Hyperbola इस तरह बन रहा होगा। ये केस है पैरेलल टू एक्स एक्सिस वाला, कि जब transverse axis parallel to x axis है। यहाँ पे जो ट्रांसवर्स एक्सिस है ये वाला, ये किसके पैरेलल है, वाई एक्सिस के पैरेलल है। चौथा वाला केस है जब transverse axis parallel to x axis होगा, sorry parallel to y axis होगा।
तो वैल्यूज कैसे निकालोगे? सबसे पहली बात सेंटर जो है वो अभी h कॉमा के पे होगा। वर्टिसेस कैसे आएंगे? इस पॉइंट इस पॉइंट की ये पूरी h वैल्यू है, इस पॉइंट की भी ये पूरी h वैल्यू है, ठीक है। और y वैल्यू क्या होगी? इतना k है इतना a है, तो टोटल क्या हो जाएगा? k प्लस a। और इसको निकालो, ये हो जाएगा h equal to k minus a। तो इस तरीके से आपके पास आ जाएगा। इसी तरीके से बाकी भी आप निकाल सकते हो। फोकस यहाँ पे बनेगा, एक फोकस यहाँ पे बनेगा, एक डायरेक्ट्रिक्स इधर बनेगी, एक डायरेक्ट्रिक्स इधर बनेगी, एक एसिम्प्टोट आपका यहाँ पे बन जाएगा। अच्छा, अब ओरिजिन से पास करेगा या नहीं करेगा? आ, नहीं, ओरिजिन से पास नहीं करेगा, ठीक है। इसलिए नहीं पास करेगा क्योंकि इक्वेशन देख के आपको लग रहा है जब कोई लाइन ओरिजिन से पास करती है उसमें कांस्टेंट जीरो होता है, इसमें तो कांस्टेंट सामने सामने नजर आ रहा है आपको, तो अभी ओरिजिन वाला केस नहीं होगा, मतलब लाइन ओरिजिन से पास नहीं करेंगे। मे बी किसी केस में कर जाए, वो मुझे केस को याद नहीं है, अगर जिस केस में कर जाएंगे उसमें फिर ईजी हो जाएगा, लेकिन नहीं कर सकती। अगर के और एच बराबर हो जाए तो फिर देखना पड़ेगा यार, ठीक है। लेकिन आ, ये कोई चीज़ नहीं है जो आपको याद रखनी है, ये वाले केसेस आते भी नहीं है। अच्छा, तो अब कहाँ तक था मैं? हाँ, इस तरीके से एसिम्प्टोट बन जाएंगे। बाकी अगर आप लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस देखो तो Ellipse और Hyperbola का सेम ही कॉन्सेप्ट है। जब पैरेलल टू एक्स एक्सिस है तो आपका ट्रांसवर्स एक्सिस ये वाला है पूरा, जब पैरेलल टू वाई एक्सिस है तो आप ट्रांसवर्स एक्सिस ये वाला हो गया। तो दोनों की लेंथ सेम ही है, two A two B, latus rectum वही है, इक्वेशन मैंने आप लोगों को पहले बता दी है। तो मैं ये रिकमेंड करूंगा कि आप शुरू के दो केसेस की डायग्राम याद कर लो, शुरू के दो कॉलम याद कर लो, उसके बाद आपने एच और के ऐड करना है बस। जो पहले पहले कोऑर्डिनेट में आपने एच के एच ऐड करना होता है, दूसरे में के ऐड करना होता है, तो ये शुरू के सारे केसेस आ जाएंगे। ये तो बड़े ईजी वाले हैं, ये तो चेंज भी नहीं होते, इसेंट्रिसिटी भी चेंज नहीं होती, वर्टिसेस भी देखो दोनों के सेंटर सॉरी चेंज नहीं हो रहे, इनको याद करना बड़ा ईजी है। Y equal to K, X equal to H, इनको कॉन्सेप्ट से भी याद कर सकते हो ना। पैरेलल टू एक्स एक्सिस जो भी लाइन होती है उसके इक्वेशन में y आता है और y के साथ आप k लिखते हो, x के साथ आप h लिखते हो, ठीक है। इसेंट्रिसिटी पहले आपने याद की होगी, पहले वाले कॉलम में plus minus a upon e, तीसरे वाले कॉलम में h ऐड कर दो क्योंकि x के साथ h आता है, चौथे वाले केस में k ऐड कर दो। एंड पॉइंट भी याद करना मुश्किल नहीं है, इधर प्लस माइनस सी था आपने h ऐड कर दिया, इधर plus minus b square upon a था, इधर आपने k ऐड कर दिया, सेम उसका भी हो जाएगा। पैरेलल और आखिरी वाली चीज़ आपने याद नहीं करनी। बहरहाल ये पूरा टेबल मैंने आप लोगों से डिटेल में डिस्कस कर लिया है, कम से कम पैंतीस चालीस मिनट की वीडियो होगी, हाँ तकरीबन थर्टी थ्री मिनट की वीडियो है ये। कोई सवाल हो आप लोग पूछ लेना। हर चीज़ Ellipse Hyperbola की जो भी चीज़ फाइंड करने के लिए आ सकती है मैंने डिस्कस कर ली है। अब एक दो और भी चीज़ें हो सकती है, इक्वेशन ऑफ लेटस रेक्टम, ठीक है, तो आपको खुद इंप्रोवाइज करना है कि इक्वेशन ऑफ लेटस रेक्टम मैं कैसे निकालूंगा। जैसे इस वाले केस में आपने इक्वेशन ऑफ लेटस रेक्टम निकालनी है, अब इस वाले की इक्वेशन क्या आएगी, देखो यहां तक डिस्टेंस होगा h, यहां तक डिस्टेंस होगा c। ये लाइन है पैरेलल टू वाई एक्सिस, जो भी line parallel to Y axis होती है उसकी इक्वेशन में x आता है। इतना डिस्टेंस h था, इतना डिस्टेंस c है, तो इसका मतलब ये हो जाएगा h plus c, equation of latus rectum. तो लाइन की इक्वेशन निकालना कोई मुश्किल काम नहीं है, मैंने इतनी दफ़ा वैल्यूज़ निकाली हैं, आप लोगों के सामने सॉल्व किया है कि आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा किस तरीके से आपने निकालना है। और अगर इधर जो लेटस रेक्टम होगा उसमें आप क्या करोगे, h माइनस सी कर दोगे, क्योंकि इस पूरे h में से ये c माइनस कर दोगे तो ये वाला डिस्टेंस आ जाएगा, वो उतना डिस्टेंस जो y एक्सिस से वो दूर है लाइन, ठीक है। तो अब हल्का फुल्का इससे हट के आने के चांसेस नहीं है, यही आते हैं। और वो उन उनमें से भी ये शुरू के जो पाँच छः सात केसेस हैं इनको याद कर लेना सही तरीके से, ये बहुत ज़्यादा आ रहे होते हैं। ठीक है बच्चों, फिर अल्लाह हाफिज़।